Hello friends, welcome to Akashvani tech. और आज हम configure करने वाले हैं tenda के router को। यहाँ पे मेरा modem है syrotech का। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, मैं इसके कनेक्शन बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे जो लैन पोर्ट देख रहे हैं आप, तो लैन पोर्ट आपको कनेक्ट करना है सीधे इसके वैन पोर्ट में, ठीक है। तो पहला कनेक्शन तो ये है, इसका वैन पोर्ट आपने ढूंढना पड़ेगा, यहाँ से सीधा इसके लैन पोर्ट में कनेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे पावर केबल कनेक्ट करनी है पावर देने के लिए, ठीक है। और यहाँ पे मैंने लैन पोर्ट यूज़ की है, ये सीधी मेरे कंप्यूटर से कनेक्टेड है। तो आप इसे wifi के थ्रू कनेक्ट करके भी इसे configure कर सकते हैं। और अगर आप इसे परचेज़ करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है, अमेज़न एफिलिएट लिंक गिवन है, वहाँ से आप परचेज़ करेंगे तो चैनल की थोड़ी हेल्प हो जाएगी और हमारे जैसे गरीबों का थोड़ा भला हो जाएगा। तो चलिए इसे configure करते हैं, कंप्यूटर की ओर चलते हैं। तो हम हमारे कंप्यूटर में आ चुके हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपने सर्च करना है, या तो आप अपने router का wifi आईपी एड्रेस लिख सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे tenda wifi डॉट कॉम पे जा सकते हैं। तो मैं दूसरा ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ क्योंकि वहाँ पे पहले से ही मैंने सर्च कर रखा है। तो यहाँ पे tenda wifi डॉट कॉम पे आपने जाना है। ऐसे जाता ही आपने इंटरनेट सेटिंग्स में जाना है। इंटरनेट सेटिंग में जाके आपने स्टैटिक आईपी एड्रेस यूज़ करना है, ठीक है। यहाँ पे स्टैटिक आईपी एड्रेस यहाँ पे आपने चूज़ करना है। और यहाँ पे जो डिफ़ॉल्ट गेटवे देखने को मिलेगा आपको, तो डिफ़ॉल्ट गेटवे के अंदर यहाँ पे आपने अपना modem का आईपी एड्रेस पूरा का पूरा टाइप करना है। डिफ़ॉल्ट गेटवे के अंदर आपने modem का आईपी एड्रेस टाइप करना है और आईपी एड्रेस में आपने सेम टू सेम जो डिफ़ॉल्ट गेटवे है ना, तो ये सेम टू सेम कॉपी करना है। लेकिन जो लास्ट में है ना, ये यहाँ पे आप कुछ भी सिलेक्ट, कुछ भी टाइप कर सकते हैं, वन से लेके टू, टू फोर्टी फोर तक आप यहाँ पे कुछ भी टाइप कर सकते हैं। टू फिफ्टी फाइव मत टाइप करना यहाँ पे, क्योंकि वो ब्रॉडकास्ट एड्रेस हो जाता है, लिमिटेड ब्रॉडकास्टिंग एड्रेस होता है, ठीक है। तो यहाँ पे टू फिफ्टी फाइव मत करना है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे टू ज़ीरो फाइव लिख रखा है मैंने, यहाँ पे आप कुछ और भी लिख सकते हैं, one two three four five six, कुछ भी आपका मन करे। तो इतना पार्ट यहाँ पे सेम रहने वाला है हमारे डिफ़ॉल्ट गेटवे का। ये देखिए वन नाइन टू यहाँ पे, यहाँ पे भी वन नाइन टू है, यहाँ पे वन सिक्स एट है, यहाँ पे भी वन सिक्स एट है, यहाँ वन ज़ीरो वन है, यहाँ पे भी वन ज़ीरो वन है, यहाँ पे वन है। और ये जो वन है ना, ये पूरा, ठीक है, यहाँ पे वन कर देता हूँ। तो ये पूरा हमारा modem का आईपी एड्रेस है। सबनेट मास्क ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर देगा। प्रेफर्ड डीएनएस में आपने यहाँ पे एट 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 सेलेक्ट करना है। यहाँ पे मैंने one fifty, one zero seven, eight twenty three कर सकते कर रखा है। तो यहाँ पे एट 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 भी कर सकते हैं। डीएनएस कुछ नहीं होता, डोमेन नेम सर्वर होता है या डोमेन नेम सर्विस होता है। ये आपका जो कीवर्ड्स होता है जो आप टाइप करते हैं उसको आईपी एड्रेस में कन्वर्ट करता है, ठीक है। तो ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं होता। ये एट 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 भी आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं और यहाँ पे ओके करेंगे तो आपका इंटरनेट एक्सेस आप कर पाएंगे। और एक और ऑप्शन आता है पी पी ओ ई, यहाँ पे आप अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डाल सकते हैं, ठीक है। ये ऑथेंटिकेट एरर इसमें आ जाता है कई बार, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा आपको कि स्टेटिक आईपी एड्रेस के साथ जाएं। मैन्युअली आप कर रहे हैं यहाँ पे, बहुत बेस्ट तरीका है ये करने का। और वायरलेस सेटिंग्स में जाके आप यहाँ पे सिक्योरिटी मोड को हाई हाई लेवल पे करके बिल्कुल, और wifi पासवर्ड आप यहाँ पे भर सकते हैं और ओके कर सकते हैं, तो आपका wifi भी यहाँ पे ऑपरेट हो जाएगा। तो बस इतना ही है इस वीडियो में। इस तरीके से आप अपने इंटरनेट कनेक्शन यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए मेरा इंटरनेट बिल्कुल अच्छा चल रहा है। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.